इसलिए दोस्तों आप लोग इस वैकेंसी में अप्लाई करने के पहले पूरी तरीके से मेंटली प्रिपेयर हो जाना। आप लोग अगर इतना रिस्क ले सकते हैं, ठीक है, तो ही आप लोग इस वैकेंसी में अप्लाई करें, अदरवाइज आप लोग इसमें अप्लाई ना करें। क्योंकि दोस्तों इस भर्ती के बारे में बहुत से यूट्यूबरों ने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, मगर उन्होंने यह नहीं बताया है कि यह वैकेंसी में। जय हिंद दोस्तों, आज का ये वीडियो है army canteen hosiyarpur recruitment 2024 के बारे में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग इस भर्ती से संबंधित चयन प्रक्रिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एज और एग्जाम पैटर्न, इन सभी चीज़ों के बारे में विस्तार से बात करेंगे। इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखें, जिससे आप लोगों को सही जानकारी मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बात करते हैं आज की इस वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों army canteen hosiyarpur में वैकेंसी निकाली गई है, ग्रुप सी के पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अगर बात करें कौन कौन से पद है जिनके लिए वैकेंसी निकाली गई है, तो दोस्तों watchman, billing clerk, store keeper, assistant manager, assistant accountant और अकाउंटेंट, इतने पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें दोस्तों सभी इंडियन नागरिक अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो एक सर्विसमैन हो या फिर सिविलियन कैंडिडेट। ठीक है, अगर आपके पास सेना का अनुभव है तो अच्छी बात है, अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं, अगर आपने कभी सेना में काम नहीं किया तो भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मगर दोस्तों यहाँ पे थोड़ा एक ट्रिकी पॉइंट है, उसके बारे में आगे आपको बताऊंगा। उसके लिए आपको इस वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, जिससे आप लोगों को पूरी बात समझ में आ जाए, उसके बाद ही आप लोग अप्लाई करना, अदरवाइज बाद में आप लोग परेशान होंगे। ठीक है, तो आगे दोस्तों बात करते हैं कि जो लोग इस वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हैं, इसमें मोड ऑफ एप्लीकेशन क्या है। तो दोस्तों इसमें ऑफलाइन माध्यम से फॉर्म भरे जाएंगे, इसमें ऑनलाइन माध्यम से कोई भी फॉर्म स्वीकार नहीं किया जाएगा। और इस वैकेंसी में ऑलरेडी दोस्तों फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, इसके लिए 13 जनवरी 2024 से फॉर्म ऑफलाइन माध्यम से स्टार्ट हो चुके हैं। और जो लोग इस भर्ती में एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग 26 फरवरी 2024 के पहले पहले इसमें ऑफलाइन माध्यम से एप्लीकेशन कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों इच्छुक अभ्यर्थियों को मैं बताना चाहूंगा, अगर आप लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो आप लोग 26 फरवरी का वेट ना करें, आप लोग कम से कम 15-20 फरवरी तक एप्लीकेशन कर देना, जिससे आप लोगों का फॉर्म सही पते पर और सही समय से पहुंच जाए और दोस्तों आप लोगों के पास एडमिट कार्ड आ सके, जिससे आप लोग आगे की कार्रवाई इस परीक्षा संबंधित कर सकें। बात करें एज की, तो दोस्तों इसमें एज का क्राइटेरिया 18 से 55 साल रखा गया है और आपकी एज की गणना दोस्तों 26 फरवरी 2024 तक की जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि 26 फरवरी 2024 तक आपकी एज 18 से 55 साल के बीच में होनी चाहिए। बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो दोस्तों इस भर्ती में सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, सबसे पहले आपकी लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद दोस्तों स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट आपकी जो ये पोजीशन है इनके अनुसार होगा, ठीक है।
उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और सबसे लास्ट में मेडिकल होगा। और जो कैंडिडेट इन चारों फेसेस को क्लियर करेगा फाइनली वो इस वैकेंसी में सिलेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं इस भर्ती का एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा। इसमें दोस्तों आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 100 नंबर के रहेंगे और आपको 90 मिनट का समय दिया जाएगा। आपका एग्जाम पेपर दोस्तों बाइलैंग्वेज होगा, हिंदी और इंग्लिश में आपका पेपर आएगा, ठीक है। आप जिस भी भाषा में कंफर्टेबल हैं आप लोग उस भाषा को चूज कर सकते हैं। और आपका एग्जाम पेपर दोस्तों मल्टीपल टाइप का होगा, बहुविकल्पी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, उसमें 4 ऑप्शन होंगे और सही ऑप्शन आपको टिक करना होगा। जिसमें दोस्तों जीके और जीएस के 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथ के 25 क्वेश्चन और रीजनिंग के 25 क्वेश्चन और इंग्लिश के 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल 100 क्वेश्चन आपको 100 नंबर के होंगे जो कि 90 मिनट में हल करना है। अब दोस्तों आगे इस वीडियो में हम लोग हर एक पोस्ट के अनुसार इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है और नंबर ऑफ पोस्ट मतलब पदों की संख्या कितनी है इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों वॉचमैन के लिए 10वीं पास होना अनिवार्य है। इसमें सिंपल आप 10वीं पास हैं तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं और आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसमें पदों की संख्या है 4। और जो लोग बिलिंग क्लर्क के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें दोस्तों 10th plus आपको कंप्यूटर चलाने का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। इसमें दोस्तों टोटल 16 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। आगे हम लोग बात करें स्टोर कीपर की, तो दोस्तों ये इसमें 10 पास हो प्लस कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। इसमें 2 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। असिस्टेंट मैनेजर, इसमें दोस्तों केवल एक्स सर्विसमैन अप्लाई कर सकते हैं, इसमें एक पद है। और असिस्टेंट अकाउंटेंट दोस्तों इसमें भी एक्स सर्विसमैन अप्लाई कर सकता है, इसमें एक पद है। और अकाउंटेंट इसमें भी एक्स सर्विसमैन अप्लाई कर सकता है, इसमें भी एक पद है, ठीक है। टोटल 25 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अब दोस्तों इसमें बात आती है कि ये भर्ती का प्रकार क्या है, ये जो वैकेंसी निकाली गई है किस प्रकार की है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यह वैकेंसी संविदा के आधार पर है, ठीक है, यह कोई परमानेंट वैकेंसी नहीं है, ठीक है। अब बात आती है कि जो लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हैं उनके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए जो वो लोग अपने फॉर्म के साथ लगा के भेजेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपके पास ऑल एजुकेशन सर्टिफिकेट होने चाहिए, मतलब पोस्ट के अनुसार जो इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन 10वीं में आई गई है तो आप, आपके पास 10वीं तक के मार्कशीट और सर्टिफिकेट होने चाहिए। प्लस आपका जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, आपका निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, आपका आधार कार्ड होना चाहिए और आपके पास 2 फोटो होने चाहिए। उसका जो एक्स सर्विसमैन है उनके पास डिस्चार्ज बुक की कॉपी होनी चाहिए। और दोस्तों जो लोग बिलिंग क्लर्क और स्टोर कीपर के लिए अप्लाई करें तो वो लोग अपना कंप्यूटर का एक्सपीरियंस लगा दें तो ज़्यादा अच्छी बात है, ठीक है। जिसमें दोस्तों आपको सभी डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी लगानी है और सभी फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए। फॉर्म में आपको दोस्तों कैपिटल लेटर का प्रयोग करना है, स्मॉल लेटर का प्रयोग नहीं करना है। जब आप फॉर्म भरे तो कैपिटल लेटर में भरें, इसमें स्मॉल लेटर में ना भरे। उसके बाद आपको फॉर्म में कोई भी कटिंग नहीं करनी है और फॉर्म में आपको कोई ओवर राइटिंग भी नहीं करनी है। उसका दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको फॉर्म के साथ अटैच करने हैं, उनकी फोटोकॉपी और सेल्फ अटेस्टेड कर देना है, उनको एक लिफाफे के अंदर डाल देना है। और बड़े वाले लिफाफे के ऊपर दोस्तों आपको लिखना है application for the post. आप, आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो अपनी पोस्ट का नाम लिख दें, प्लस आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप लोग अपनी कैटेगरी का नाम लिखें, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किससे बिलोंग करते हैं वो भी आप लोग उसमें लिखें।
ठीक है। और दोस्तों ध्यान है, जो लोग इस वैकेंसी में अप्लाई करेंगे तो सबसे पहले जो प्राथमिकता मैंने आपको जो बोला था दोस्तों यहाँ पे ऑल इंडियन सिटीजन अप्लाई, इसमें सभी भारतीय नागरिक अप्लाई तो कर सकते हैं, मगर इस वैकेंसी में दोस्तों प्राथमिकता एक्स सर्विसमैन को दी जाएगी। मतलब इसमें पहले इन सभी पोस्ट में एक्स सर्विसमैन को प्राथमिकता दी जाएगी। अगर इन सभी पोस्ट के लिए उनको एक्स सर्विसमैन नहीं मिलेगा तभी सिविलियन कैंडिडेट के बारे में विचार किया जाएगा। इसलिए दोस्तों आप लोग इस वैकेंसी में अप्लाई करने के पहले पूरी तरीके से मेंटली प्रिपेयर हो जाना। आप लोग अगर इतना रिस्क ले सकते हैं, ठीक है, तो ही आप लोग इस वैकेंसी में अप्लाई करें, अदरवाइज आप लोग इसमें अप्लाई ना करें। क्योंकि दोस्तों इस भर्ती के बारे में बहुत से यूट्यूबरों ने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, मगर उन्होंने यह नहीं बताया है कि यह वैकेंसी में एक सर्विसमैन को प्राथमिकता दी जाएगी। इसलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, फॉर्म अप्लाई करने के पहले ही अगर आप लोग इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो पहले एक्स सर्विसमैन को अब प्राथमिकता दी जाएगी, ठीक है। उनके बाद अगर उनको नहीं मिलता एक्स सर्विसमैन तो ही सिविलियन कैंडिडेट को प्राथमिकता दी जाएगी। और दोस्तों जब आप अपने डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे तो आपके डॉक्यूमेंट्स की स्क्रीनिंग की जाएगी। अगर आप उनके क्राइटेरिया के हिसाब से फिट बैठेंगे तो ही आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आएगी, अदरवाइज आपको कॉल भी नहीं आएगी। तो इन सभी चीज़ों को एक बार आप लोग अच्छी तरीके से विचार कर लीजिए, सोच समझ लीजिए, फिर अगर आपको लगे कि इस वैकेंसी में अप्लाई करना चाहिए तो ही अप्लाई करें, अदरवाइज अपना समय और पैसा बर्बाद ना करें। तो दोस्तों यह थी जानकारी army canteen hosiyarpur recruitment 2024 से संबंधित। आशा करता हूं आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है आप लोग नीचे कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा आप लोगों के हर एक कमेंट का जवाब देने के लिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।